फाइनली रॉयल चैंपियन का एपिक इक्विपमेंट हम लोग को देखने को मिल रहा है अभी गेम के अंदर, और इसी के साथ हम लोग के सारे हीरोज़ के एपिक इक्विपमेंट का सेट कंप्लीट हो चुका है, पहला सेट। और हम लोग अब दूसरे सेट की तरफ बढ़ चुके हैं जिसमें हम लोग का बारबेरियन किंग का नया एपिक इक्विपमेंट देखने को मिला है। और अब देखते हैं दूसरा सेट में क्या क्या हम लोग को देखने को मिल सकता है। तो चलो इस वीडियो में मैं तुम लोग को बताऊंगा कि क्या हम लोगों का रॉयल चैंपियन का एपिक इक्विपमेंट जो है वो Worth Of Value है कि नहीं है, तुम्हें ख़रीदना चाहिए या उसके बदले कुछ और ख़रीदना चाहिए, सारा कुछ तुम लोग को यहाँ पे पूरा डेमोस्ट्रेट करके दिखाऊंगा। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं।
अरे बेटे, तुझे थकान नहीं लग रही क्या?
तो चलो हम लोग को देखते हैं थोड़ा सा मॉडिफाइड सुपर मिनियन हम लोग का कैसा काम करता है हीरो के साथ। ओ सॉरी, ये इसका कुछ नाम है क्या, Rocket Spear? ओ अच्छा ठीक है, चलो सबसे पहले बात करते हैं अपना टाउन हॉल के साथ। तो टाउन हॉल के रेंज में तो बिल्कुल भी नहीं आ रही है भाई ये, और काफ़ी अच्छा डैमेज देखने को मिल रहा है यहाँ पे। अब वार्डन के पास आते हैं, वार्डन का तो काफ़ी ज़्यादा बड़ा रेंज रहता है भाई, वार्डन भी इसे टच नहीं कर पाया। बट यार एक्सबो के सामने ये पकड़ा गई है, क्योंकि भाई एक्सबो का ये छोटा रेंज है एयर एंड ग्राउंड दोनों का, तो भाई ग्राउंड रेंज में तो क्या ही होगा इसका हाल, तो इसमें उतना ज़्यादा फ़ायदा नहीं देखने को मिला एक्सबो के सामने। नेक्स्ट आते हैं अपने इन्फर्नो टावर की तरफ। यहाँ पे इन्फर्नो टावर भी नहीं छू पा रहा है इसे, तो ये मतलब रेंज के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रेंज है इसका, और काफ़ी ज़्यादा कोर कोर डिफेंसेस जो है उसे वो नहीं टच कर पा रहा है, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा बात है। मगर यहाँ पे हम लोग मोनोलिथ के सामने भाई ये नहीं छूट पाई है, ये अच्छे खासे रेंज पे आ गई है मोनोलिथ की। और देखा जाए तो स्कैटर शॉट के सामने भी ये हम लोगों का ज़्यादा ओवर पावर्ड है। तो मैक्सिमम जगह से तो ये पास हो गई है, मगर मेरे हिसाब से मुझे अगर पर्सनल ओपिनियन मेरा पूछोगे तो मुझे उतना कुछ खास नहीं लग रहा है, क्योंकि भाई बस ऐसा लग रहा है कि मॉडिफाइड करके सुपर मिनियन को उसका रॉकेट चोरी करके छीन करके इसके स्पेयर में लगा दिया गया है, और कोई बात नहीं है। तो वही है भाई, मुझे उतना पर्सनली कुछ पसंद नहीं है। और अगर तुम लोग चाहोगे तो तुम लोग बहुत कुछ कर सकते हो अपने गोल्डन मेडल से। तुम लोग अपने स्पाइकी बॉल को तुम लोग अपग्रेड कर सकते हो ओर्स से ख़रीद करके, या फिर तुम लोग कोई बुक्स खरीद सकते हो, या फिर तुम लोग हैमर भी खरीद सकते हो। मैं तो इसे नहीं खरीदने वाला हूँ इस इक्विपमेंट को, और तुम लोग क्या करने वाले हो कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। तुम लोग भाई बहुत कुछ कर सकते हो इसे नहीं खरीद के। अगर नहीं खरीदते हो तो तुम लोग को प्रोग्रेस बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा अपने बेस के अंदर, क्योंकि भाई टाउन हॉल 17 भी आने वाला है कुछ ही मंथ के अंदर। तो भाई मैं तो कहूँगा कि जल्दी से तुम लोग ओर्स खरीद लो या अपने कुछ भी रिसोर्सेज खरीद लो जिससे तुम्हारा बेस में प्रोग्रेशन हो। ये क्या एपिक इक्विपमेंट है भाई, ये तुम सही में मेरा दिमाग ख़राब हो गया है देख करके। भाई सुपर मिनियन इससे अच्छा है भाई, इससे अच्छा अगर मैं ये यूज़ करने से बेहतर मैं सुपर मिनियन को ले जाऊंगा भाई अटैक में, और इसके कुछ और दूसरे एबिलिटीज़ को रखूँगा रॉयल चैम्पियन के, वो मुझे ज़्यादा वैल्यू देगा। ये मुझे कुछ खास नहीं लगा है। और तुम लोग अपने ट्रेडर से जा कर के रून्स खरीद सकते हो, जो कि काफ़ी ज़्यादा हम लोग को वैल्यू देता है। मेरी बात मानो और इसे मत खरीदो भाई, क्योंकि बहुत बेकार है, मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा बेकार लगा है। और तुम लोगों को अगर अच्छा लगता है, अगर तुम लोग इसे यूटिलाइज़ कर सकते हो सही से तो करो भाई, तुम्हारा सब कोई का अपना अपना चॉइस होता है। तो चलो वीडियो को यहीं पर रैप अप करते हैं। होप सो वीडियो एंटरटेनिंग लगा होगा, अच्छा लगा होगा, मज़ा आया होगा। मज़ा आया है तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। फिर से मिलते हैं नेक्स्ट अमेजिंग लीक वीडियो पे।